अगर आप हमारे चैनल पर नहें हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक और शेर कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि हम हर अपडेट से आपको रूबरू कराते रहें तो सम्माने साथी चलते आज की इस खास ख़बर की और अंदुशक शिक्षामिट्टों के लिए एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज मित्रुनोर्सकार प्राप जनकारी के अनुसार आगामी दो-चार दिनों में अनुदेशक साथियों का सम्मान योगी सरकार द्वारा दिया जाएगा इसके बाद शिक्षामिट्ट परिवार को पक्की नौकरी का वादा पूर्ता होगा आप सब धहर बनाय रखें ये एक बड़ी पोस्ट जो की सोशल मीडिया पर बारे लो रही है साथियों आज की ब्रेकिंग निउस और इस पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि शिक्षामित्र अनुदेशक भायों और बहनों का सम्मान योगी सरकार वापस करेगी उत्तर प्रदेश सरकार वापस करने जा रही है साथियों ऐसा लगता है कि दीबाली का जो गिफ्ट है वो धमाके के रूप में समविदा कर्मियों के परिवार के लिए सरकार ने देना शुरू कर दिया है जो रोजगार सेवक हों आंगनवारी हों या अन्य समविदा कर्मियों उनको आप देखी चुके हों और सरकार ने उनके लिए बड़ा हुआ मान दे दिया है गोशना खुले मन्चों से की है लेकिन अभी तक अंधिशक और शिक्षामित्रों के बारे में अभी तक कुछ खुलासा ने किया है लेकिन हाँ जल्द ही वो खुलासा होने जा रहा है दिवाली से पहले कि सिक्षामित्र और अंध्रेशकों के लिए क्या खास गिफ्ट, क्या खास समाचार, क्या खास तौफा सरकार देने जा रही है ये बहुत ही जल्द आप सभी को पता लगने वाला है जैसा कि ये पोस्ट आ रही है लवली शुक्ला जी की और इसके साथ ही अन्य पोस्ट भी है, एक हमारे भाई है, उन्होंने दावा किया है और घुचना कर रहे हैं कि अगर हमारी माने पूरी नहीं हुई तो जल्द से जल्द हम लोग लखनों में इसके लिए आवाज उठाएंगे और अपनी मांगे सरकार तक शांतिपोर तरीके से, समयदानिक तरीके से रखेंगे और उनसे गौहार लगाएंगे कि हमारे परिवार की, हमारे अंडिश्यर परिवार की रक्षा करें साथियू और वो सरकार तक अपनी बात पहुचाने के लिए सबी से अपील कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कारिकर में इस प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा पहुचें और सरकार तक अपनी बात पहुचाने में हमारी मदद करें क्योंकि जब तक आप संगटित नहीं होंगे तो आपकी बात को कोई नहीं मानेगा आगे इसमें दिया है आगामी दो-चार दिनों मैं नुदिशक सात्यों का सम्मानी क्योंकि सरकार दोाद दिया जाएगा इसके बाद सिक्षामित परवार को पकी नौकरी का वादा पूर्ण किया जाएगा आप सब धहरे बना कर रहें सूचना सूत्र है एकदम सत्र होने जा रही है बीच बीच में मैं आपको सूचना देतार नहूंगा ये लवले शुगला जी है और इन्होंने ये पोच्ट की है सोचल मीडिया के माद्यम से सबी को बताने की कोशिश की है कि अंधिशक शिक्षामित्रों का सम्मान जल से जल सरकार वापस करने जा रही है दिवाली के तुफ़े के रूप में साथियों देखते हैं कि ये दिवाली का तुफ़ा हमको कब तक प्राप्त होता है और किस रूप में वो प्राप्त होता है जिसकी हमने तमन्ना किये जिसकी हमें लालसा है और जिसके हम हकदार भी हैं क्या वो तुफ़ा हमारे मन के या हमारे अनुरूप होगा ये देखने वाली बात होगी, बड़ी बात होगी साथी हूँ, आगे एक पोस्ट एक प्रदेश के हजारों अंदुशक्षक शमित्रों में साशनवा सरकार के पती रोस ब्यापत है, ये बिल्गुल सही है, ऐसे मैं अंदुशक संग उत्र प्रदेश की द्वारा प्रदेश के कि अपन कारिकरम धन्ना प्रदेश संगर्स करते हैं, अंदुशक शिक्षक साथियों के साथ, जिला मुख्यले पर एकत्रित होकर, प्रदेश नित्तर द्वारा अंदुशक शिक्षकों की प्रम्क समक्साओं के जारी मांग पत्रेवं, समस्त जन्वधिये साख अपने अपने ब्लॉक या अपने अपने तैसी इस्तर पर जाकर वहाँ पर ग्यापन दें, उच अधिकारियों द्वारा मानमें मुख्मंती तरक अपने आवास को उठाएं, ये अपील की गई है, समस्त प्रदेश के अनदुशकों से, अनदुशक समस्त पर जाएं, ये अपने अपने जलमों ख्याले, ब्लॉक अस्तर जैसे जो कर सकते हैं, वो अपने उच अधिकारियों को दिवाली से पहले अपने मांग पत्र जरूर दें, और ग्यापन के उप में उनको अवगत कराएं कि हमारी जो दैनी इस्तधी है, उसको सुधारन की कृपा करें, मानि मुहमंतरी जी और आप देख रहे हैं, इस धरनिक की त्यारी हो रही है, मैंने आपको पहले बताया था, सभी सम्मानित प्रदेश के पतादिकारे समस्त जन पदिये, अध्दक्ष मंदिवा अंदेशक शिक्सातियों, उत्तब्र शासन वर भागे का दि करने अंतर पत्र के मात्यम से अवगत कराया गया, जो की पिछले खाफी समय से विए सिक्षिक्षय परिसत के नियंतरार दीन, अंदेशक शिक्साति की समस्त शासन इस तरपल लंबित हैं, अभी तक जिनको पूरा नहीं किया गया है, वहीं शासन वाविभाग के दैनी इस्ति आर्थक इस्ति से जूसते हुए और अल्ब मांदे में इमांदारी से लगातार काम करते हुए ये प्रदेश के गुरुजन, अनलिशक शिक्षक, अपना करतब्य, पूरी निष्टा इमांदारी और कटिन परिश्रम के साथ उसको अंजाम दे रहे हैं, अपने प्रदेश के अनुदेशब और शिक्षामित्र भाई वैनों का, क्योंकि सरकार पहले से ही वादे किये हैं कि हम उनके लिए कल्यानकारी कारे करने क्या प्रियास करेंगे, लेकिन अब तक कोई भी कल्यानकारी कारे सरकार द्वारा नहीं किया गया है, अब उमीद जता रहे ह कि सरकार हमारे पक्ष में फैसला करने चाह रहे है साथियूं, ये बड़ी ख़वर है, लेकिन हमारा जो हक है वो हम ज़रूर मांगते रहें क्योंकि एक कहवात है, जब तक बच्चा रोता नहीं है, मादूद नहीं प्लाती है, और यहाँ पर एक बात और सत्त भी है, उसको समझना होगा, पहले मैं पोस्ट को बता दूँ, संबोदित करतू अपने जनपत के जन प्रतिनदियों के समक्षे से इनांग 22 सक्टूर से 27 सक्टूर दो जाएक किस तक ग्यापन देंगे, अथा आप सभी से अनरोध है कि उपरोप्त आंदोलन कारेक्रम को सफल बनाने का सब्सक्राइब करें, ग्यापन पत्र का प्रावड़क चारी किया चाहेगा, साथी जो एक ग्यापन होगा, वही हम लोगों को सब को दे रहा होगा, उसमें मागी एक तरह होने जैसे कि हम लोग ट्यूट पर कोई भी हम लोग समाचार जब पोस्ट करते हैं, तो एक ही जह र बताना चाहरा था कि जब तक बच्चा रोता नहीं है, मा दूद नहीं पिलाती है, यह बिलकुस सत है, लेकिन आपको बताना चाहूँगा, माफ कीजिया यहां पर, जिस माने कभी बच्चों को जनम ना दिया हो, या जो मा ने अपने ममता का या परिवार का, या परिवार क क्या होता है, उसकी तकलीफ ही क्या होती है, नहीं समझाओ, तो थोड़ा मुश्किल होता है कि वो दूद बिलाए, किसको बिलाएगी, वो उस कष्ट को, उस दर्द को शायद ना समझ पाती हो, एक बाल बच्चे वाली मा के, के सामने या उसके तरह है, तो साधियों, यहां पर मेरी बात कहने का आप समझ गया होंगे, मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, तो अब बस निवेदन यही है, कि जो भी है, कोई बात नहीं, हमने इतना सहा, और सही, और संगर्ष तो हम करते ही रहेंगे, यह हमारा समवैदानी का दिकार है, अपनी मांगों को हम सब के सम समक्ष, सरकारों के समक्ष, अपने जन प्रतनिदियों के समक्ष और विवाग के समक्ष रखते रहेंगे, और वो जहनते भी हैं, ऐसा नहीं है, और हमारे हक में फैसला होना चाहिए, यहाँ पर एक बात कहूँगा, कि दोस्तों निराश मत हो यह, अपना टाइम आएगा, जरूर आएगा और चल्द आएगा, धरना प्रदर्शंद के पहले लखनों में खुली बैठग होगी, संग की और से सभी के सुजाव मंतरित होंगे, सभी पदादिकारी अपनी भूम का निवाएंगे, हम सभी की सिमेदारी है, नोट, लखनों में धरना प्रदर्शंद के जल्द ही घुशित होगी, प्रदेश कारकारणी की लखनों में उससे पहले इसी महाँ अन्य संगटों से बारता कर सफल आंदोना घुशित किया जाएगा, धन्यवाद, यह अपील कही गई है कि जितने भी संगट हैं, उन सबसे हम लोग पहले अपनी में बैठग करेंगे, और सुझाव लेंगे, विचार लेंगे, अवंतरित करेंगे सुझावों के लिए, विचारों के लिए, तो यहाँ पर यह भड़ी पोस्ट है सभी की, इसमें बताना चाहेंगे साथियों कि हम लोग जो है, अपनी अपनी तयारी करें, और इसकी मीटिंग लखनों में होगी और सबसे पहले आफस में हम लोग राय मश्वरा कर लें, जो की सही ओकियों की, अचार सही था, को अब हमें ध्रान रखना है, और समय दानी, जो भी हमारे नैतिक करतब्द हैं, उनको भी रक्षा करनी हैं, उनका हनन नहां कोई गयर कानूनी काम हम लोग के, हम सिक्षकों क द्वारा ना हो चाहें, वो व्यत्तिकत हो, या सोशल मीडिया पर पोस्ट के रूप में हो, या वक्तब या और्ट के रूप में हो, तो निवेदन आपका, आप से मेरा यही है, मेरे चैनल के माध्यम से, परस्नली, कि आप लोग कोई भी टिका टिकपनी करने से बचें, किसी क कोई भी लांचन ना लगाएं, बस निवेदन करें, निवेदन करें, निवेदन करें, क्योंकि मैं कह चबाओं, अपना टाइम आएगा, और इसकी शुरुवात कि है, हमारे भाई ने, और शुशान कमिश्राजी हैं या पर, उन्होंने कहा है, कि हम लोग चलत कारिकरम करने लगनों में वो तयार है, अब एक पोष्ट आई-टी ट्यूटर पर उसमें कहा था, कि सिक्षामित्रों का कुछ महरात जी करें, सिक्षामित्रों की नवेदने कहा है, सब हमारे लिए परिवार की तरह है, और पूरा प्रदेश उनके लिए परिवार की तरह है, जो भी होग उत्तर पुर्दिस सकार के यशश्वरी मुख मंत्री मानिय श्रीय योग यादित नात जी ने कहा है ये एक अच्छा संकेत है पॉजिटिव बात उन्होंने कही है सकार अत्मक विचार के रूप में अपने तिल की बात अपने विचार को अपने मन की हर्द की बात को हम तक पहुचाया है सातियों ये एक बड़ी पोस्ट कहीं जा सकती है इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो जो भी करेंगे वो समान रूप से करेंगे शिक्षामित्र हों या अनधेशक हों यहाँ पर ये भी कहना आती शुक्ती नहीं होगी कि अगर समायो जन सक्षामित्र होगा तो अनधेशक होगा